हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ कल सुबह इसी चैनल के ऊपर एक इंपॉर्टेंट वीडियो आने वाला है, तो इसको गलती से भी मिस मत करना, रिमाइंडर सेट करके रख लेना। एंड आज के दिन के पहले दो इंपॉर्टेंट वीडियोस, दोनों वीडियो के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए, चाहो तो इनको भी कवर कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं एक दिग्गज कंपनी के बारे में जिसमें आज हम लोग को बहुत ही अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली है। मैं वीडियो के शुरुआत में ही कहना चाहूँगा दोस्तों, वीडियो को पूरा देख लेना, क्योंकि जो ओरिजिनल असली खबर है कि ये स्टॉक गिरा क्यों है, उसके पीछे का एक्चुअल रीज़न मैं आपके सामने रखने वाला हूँ, राइट। सो अगेन कहना चाहूँगा, अगर आप वीडियो को देखिए, पहले मैं शुरुआत में क्या करूँगा, जो बेसिक चीज़ें हैं, क्या-क्या चीज़ें सामने आई है वो मैं आपके सामने रखूंगा, एंड उसके बाद जो कॉन्क्रीट रीज़न है वो मैं आपके सामने रखूंगा, क्योंकि सारी चीज़ों को हम लोग को कवर करना है। तो मैक्सिमम चीज़ें बेसिक वाली आप लोगों को बताई जा रही है कि इसके वजह से स्टॉक गिरा है, जो मेन रीज़न है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सो कौन से स्टॉक की बात हो रही है दोस्तों, लार्सन एंड टुब्रो ग्रुप से जुड़ा हुआ बहुत बड़ी कंपनी LTTS। यस दोस्तों, LTTS ये स्टॉक आज ज़बरदस्त गिरते हुए देखने को मिला। अभी तो निचले स्तर से थोड़ी सी रिकवरी हुई, वरना लोअर लेवल की मैं बात करूँ तो 3404 तक ये स्टॉक लुढ़का था। तो ओवरऑल देख सकते हो कितना है, लगभग सवा पाँच, साढ़े पाँच परसेंट हम लोग को ये स्टॉक गिरते हुए देखने को मिला है। एंड ये गिरावट थोड़ी सी बड़ी क्यों मानी जाती है, क्योंकि स्टॉक अगर हम लोग बात करें आईटी सेक्टर से बिलोंग करता है, एंड एक साल से ऑलरेडी हम लोगों के इन स्टॉक्स में गिरावट देखने को मिली, तो और इनमें पाँच पाँच साढ़े पाँच परसेंट गिरावट होना मतलब कुछ तो बात होगी, ऐसी तो बात नहीं होगी कि बस रैंडमली गिर गया करके। तो वो कुछ बात क्या है वही मैं आपके सामने रखने वाला हूँ। देखिए बेसिक रीज़न आपको क्या बताया जा रहा है कि, अ, LTTS का स्टॉक 5% इसलिए गिरा क्योंकि मॉर्गन स्टैनली ने इसको अंडरवेट किया है। सो क्या इसके वजह से गिरा है? तो नहीं दोस्तों। देखिए अंडरवेट किया है मतलब क्या कि मॉर्गन स्टैनली ने इसको अंडरवेट किया मतलब कुछ तो रीज़न होगा, वो रीज़न आपको पता होना चाहिए। ऐसा थोड़ी ना होता है कि चलो हमें लग रहा है अंडरवेट कर रहे हैं हम लोग, नहीं, तो वो रीज़न क्या है वो आपको पता होना चाहिए। तो जैसे मैंने कहा कि बेसिक रीज़न पहले मैं आपके सामने रखूंगा, जो कि हर चैनल पे आप लोगों को अलग-अलग यूट्यूब पे देखने को मिलेगा। उसके बाद हम लोग मेन चीज़ों के ऊपर आएंगे। तो बेसिक रीज़न देखिए, सबसे पहले ये खबर हम लोग को कल देखने को मिली थी, कौन सी चीज़ कि L&T sell smart world and communication business to its tech arm. So L&T मतलब लार्सन एंड टुब्रो, आप सभी लोगों को पता है, अभी जो मैंने आप लोगों को जो कंपनी बताई राइट, उसके अंदर आपको बहुत सारे सब्सिडरीज देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो ये देखिए, ये है L&T, इसके अंदर बहुत सारे कंपनीज है, अ, एल टी फूड्स भी आता है, देन उसी के साथ साथ LTTS आता है, एल टी आई भी आ जाता है, ये तो लिस्टेड कंपनीज है, L&T फ-, फाइनेंस भी आ जाता है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें, ये एक ऐसी कंपनी हम लोग को देखने को मिलती थी जिसका नाम था SWC, आप चाहो तो इसको शॉर्ट फॉर्म में ऐसा बोल सकते हो। सो ये कंपनी लार्सन एंड टुब्रो ने क्या कर दी, बेची। किसको बेची? खुद के ही घरेलू कंपनी LTTS को बेची। मतलब क्या है, अभी SWC का जो पूरा बिजनेस है वो LTTS में हम लोग को क्लब होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है, क्योंकि LTTS ने SWC का बिजनेस यहाँ पे खरीदा है। क्या इसके चलते ये स्टॉक यहाँ पे गिरा है? तो यस दोस्तों, इसके चलते गिरा है, बट गिरा क्यों, ये डील के चलते इतनी नाराजगी क्यों है, वो मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा। एंड उसके पीछे का एक्चुअल रीज़न है दोस्तों, कंपनी के जो, अ, सीईओ है एंड मैनेजिंग डायरेक्टर है अमित चड्ढा जी, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो, अ, LTTS के कौन है, सीईओ एंड एमडी है। तो इनकी कमेंट्री हम लोग को देखने को मिली दोस्तों। ये जो डील यहाँ पे हुई थी ना, उसकी कमेंट्री देखने को मिली एंड उस कमेंट्री में कुछ बातें उन्होंने रखी है, उसके चलते हम लोग को मतलब जो डर था वही हम लोग को हकीकत में तब्दील होते हुए देखने को मिला है। सो ऐसे उन्होंने क्या बातें बोली है वो मैं आपके सामने रखना चाहूँगा, बट ऑब्वियसली पहले फॉर्मेलिटीज़ कर लेते हैं कि ये एग्जैक्टली ये डील क्या हम लोग को होते हुए देखने को मिल रही है, कितने अमाउंट पे हुई है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो कंपनी है टोटली उसका रेवेन्यू, ये कंपनी कितना कमाती है, SWC हज़ार करोड़ के आसपास का इनका रेवेन्यू है, राइट। एंड नेटवर्थ की बात करें तो कितना है, 440 करोड़ का नेटवर्थ देखने को मिल रहा है। एंड ये डील कितने में कंप्लीट हुई है, तो LTTS ने इसको खरीदा है 800 करोड़ में। यस दोस्तों, 800 करोड़ में। एंड ये 31 मार्च तक ये सारी चीज़ें हम लोग को एक्विजिशन कंप्लीट होते हुए देखने को मिलेगा। एक्सचेंज में ऑलरेडी ये सारी चीज़ें फाइल हो चुकी है। सो दोस्तों इस बिजनेस की अगर हम लोग बात करें, ये 2016 में ही हम लोग को स्टार्ट होते हुए देखने को मिला था। उसी के साथ साथ डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करने का काम, एंड टू एंड कम्युनिकेशन से रिलेटेड ये कंपनी काम करते हुए देखने को मिल जाती है। एंड SWC की अगर हम लोग खास अगर हम लोग बात करें तो इसका डोमेन किस में है, communication, cyber security, artificial intelligence, 5G की अगर हम लोग बात करें उसमें ये कंपनी हम लोग को अच्छा खासा काम करते हुए देखने को मिल जाती है, जो अभी LTTS के साथ जुड़कर काम यहाँ पे करने वाली है। सो ये नई सिनर्जीज हम लोग को LTTS के साथ जुड़ते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। तो ये सारे पॉइंट्स हम लोग को देखने को मिल चुके हैं। अभी आ जाते हैं, ये तो फॉर्मेलिटी हो गई, अभी आ जाते हैं कि ऐसी क्या बातें अमित जी ने यहाँ पे बोल दी जिसके चलते प्रॉब्लम देखने को मिली। तो दोस्तों देखिए, LTTS मतलब ये जो कंपनी है ना लार्सन एंड टुब्रो, ठीक है, ये जो ग्रुप है ना, इसका मैनेजमेंट कुछ भी बोलो ऑनेस्ट मैनेजमेंट है, जो भी सच है वो हमेशा सामने रख देता है। सो सबसे पहले प्रॉब्लम क्या हुई थी, ये मैनेजमेंट की कमेंट्री आने से पहले की ही बात है कि ये जो SWC कंपनी है ना दोस्तों, आपको पता है इसके मार्जिन्स कितने हैं। तो इसके मार्जिन्स मैंने चेक किए, ये नियर बाय 8 से 10% का मार्जिन वाला बिजनेस है। कौन सा? SWC, जो अभी LTTS ने खरीदा है। एंड प्रॉब्लम क्या है पता है, ये अभी किस में क्लब होने वाला है, LTTS में क्लब होगा प्लस SWC, ऐसा होगा ना। आपको पता है LTTS के मार्जिन कितने हैं, लगभग 22%। एंड इसमें लोअर मार्जिन वाला 8 से 10% का जो मार्जिन वाला बिजनेस है वो इसमें क्लब होगा। मतलब LTTS के मार्जिन आने वाले समय में आप लोगों को इस बिजनेस के चलते, लोअर मार्जिन वाले बिजनेस के चलते LTTS के मार्जिन अभी खराब होंगे। आपको चलो मैं ये भी दिखाना चाहूँगा, LTTS मैंने ओपन किया शेयर, थोड़ा सा नीचे जाते हैं, PNL ओपन कर लेता हूँ। ये देखिए कितने मार्जिन, OPM की अगर मैं बात करूँ, ये देखिए 22 से 21% के मार्जिन देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। 22 आप बोल सकते हैं ये अभी रिकॉर्ड हो जाएंगे।
सो, ये इतना शानदार मार्जिन वाला बिजनेस था LTTS की अगर हम लोग बात करें, अभी SWC जो लोअर मार्जिन वाला बिजनेस है वो उसमें LTTS में हम लोग को ऐड होते हुए देखने को मिलेगा एंड इसके कारण इसके भी मार्जिन हम लोग को कॉन्ट्रैक्ट होते हुए देखने को मिलेंगे। एंड दोस्तों जब मैनेजमेंट सामने आया, मिस्टर अमित जी सामने यहाँ पे आए, उन्होंने भी इस बात को एक्सेप्ट किया। आप चाहो तो उनका इंटरव्यू पढ़ सकते हैं, ये एक्चुअल रीज़न है जिसके चलते स्टॉक हम लोग को गिरते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। सो अमित जी ने भी क्या बोल दिया कि यस ये बात सच है कि, अ, मार्जिन से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें LTTS के मुकाबले SWC लोअर मार्जिन वाला बिजनेस है एंड इसके चलते LTTS के margin and earning per share दोनों हम लोग को शॉर्ट टर्म बेसिस के हिसाब से थोड़े से नीचे आते हुए देखने को मिल सकते हैं। ये स्ट्रेट अवे उन्होंने ये दो पॉइंट्स अपने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है उन्होंने मैनेजमेंट ने यहाँ पे बोली है कि मार्जिन्स एंड ईपीएस दोनों कॉन्ट्रैक्ट हो गए। हाँ, उन्होंने ये बात बोली कि ये शॉर्ट टर्म के लिए होगा। अभी शॉर्ट टर्म की डेफिनेशन ऐसी तो फिक्स नहीं है, बट आप पकड़ कर चल सकते हो कि टेम्पररी बेसिस के ऊपर अभी LTTS के जो नंबर्स आएंगे उनमें आप लोगों को ये मतलब दिक्कतें देखने को मिल सकती है जैसे ही एक्विजिशन कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद। इसीलिए इस चीज़ की नाराज़गी हम लोग को आज साफ-साफ इस स्टॉक में देखने को यहाँ पे मिली है। ये एक्चुअल रीज़न है दोस्तों जिसके चलते स्टॉक गिरा है। प्लस उसी के साथ साथ एक और रीज़न भी है, कौन सा? अगर आप LTTS की बैलेंस शीट में जाते हो, बैलेंस शीट को अगर आप सर्च करते हो तो ऑब्वियसली ये जो डील है 800 करोड़ देने पड़ेंगे। तो LTTS के पास कुल मिला के कैश कितना है? कैश मतलब सिर्फ ये नहीं होता है कैश एंड कैश इक्विवेलेंट, ये बाकी ट्रेड रिसीवेबल, उसी के साथ साथ अदर करंट एसेट्स, जो, जो भी ये शॉर्ट टर्म वाले जो असेट्स रहते हैं उस सभी को कैश में ही गिना जाता है। सो उनमें अगर आप टोटल करोगे तो उसका वन थर्ड कितना, वन थर्ड ये पूरा इस डील में चला जा रहा है। सो अच्छा खासा जो कैश था वो देखिए इस्तेमाल किया वो गलत नहीं है, बट उन्होंने लोअर मार्जिन वाला बिजनेस को एक्वायर किया है, इसके चलते हम लोग को वो दिक्कतें देखने को मिल रही है। एंड ये नाराज़गी के चलते आप यहाँ पे कह सकते हो कि हम लोगों को LTTS का जो शेयर है वो अच्छा खासा हम लोग को यहाँ पे गिरते हुए देखने को मिल रहा है, CRASH होते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। सो, इसीलिए यहाँ पे मॉर्गन स्टैनली की भी बात करें, उन्होंने इसी चीज़ को पकड़कर इसको यहाँ पे जो अंडरवेट यहाँ पे कर दिया है। तो ये सारा सिनेरियो हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। अभी नो डाउट आपका नेक्स्ट सवाल तो यही रहेगा, सर अगर हमारे पास LTTS का ये शेयर होगा तो इस मतलब ये जो आज की गिरावट है क्या इसके चलते हम लोगों ने एग्जिट करना चाहिए? तो दोस्तों बिल्कुल भी नहीं, ये शॉर्ट टर्म वाली बात है, इस पर कोई आप लोगों ने ज़्यादा पैनिक करने की जरूरत नहीं है। एंड इनफैक्ट उन्होंने जो बिजनेस किया नो डाउट लोअर मार्जिन वाला है, बट जैसे कि मैनेजमेंट ने कहा है कि इसके चलते सिनर्जी क्रिएट होगी। सिनर्जी क्रिएट होगी मतलब L T T S and plus S W C अगर एक साथ यहाँ पे काम करेंगे, ये सब जुड़ेंगे तो डेफिनेटली और अच्छा खासा बिजनेस यहाँ पे होते हुए देखने को मिलेगा। एंड जो उन्होंने एक्विजिशन किया है वो फ्यूचर ओरिएंटेड बिजनेस के हिसाब से अच्छा है। मतलब ए आई की बात करें, उसी के साथ साथ साइबर सिक्योरिटीज़ की अगर हम लोग बात करें, कम्युनिकेशन की बात करें तो ये सारे आने वाले भविष्य के ही बिजनेसेस है। सो SWC के साथ LTTS यहाँ पे जुड़ते हुए काम करते हुए देखने को, जो कि इनका घरेलू ही बिजनेस है, तो इसके चलते यहाँ पे हम कह सकते हैं नो डाउट, जैसे मैनेजमेंट ने बोला कि मार्जिन टेम्पररी बेसिस के ऊपर शॉर्ट टर्म के लिए यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट होते हुए देखने को मिलेगी, ईपीएस नीचे आते हुए देखने को मिलेगा, बट लॉन्ग टर्म के लिए ये कंपनी का बिजनेस आपको अच्छा ही देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। सो सिर्फ इसी एक न्यूज़ के चलते अगर आप इस स्टॉक को अगर एग्जिट करने का विचार कर रहे हो, बेचने का विचार कर रहे हो, तो मुझे ऐसा लगता है कि इतना कोई सीरियस इशू यहाँ पे नहीं है। हाँ, एक दिन के हिसाब से अगर हम लोग बात करें, ट्रेडर ने यहाँ पे इसका रिएक्शन तो जरूर यहाँ पे दिखा दिया है, बट इसके चलते अगर आपका नजरिया लॉन्ग टर्म का है तो कोई LTTS यहाँ पे खत्म हो गई कंपनी, बर्बाद हो गई कंपनी, तो ऐसा कोई भी डील हुआ नहीं है। सो आशा करता हूँ मेन रीज़न आपको समझ में आया होगा कि यहाँ पे क्या दिक्कतें देखने को यहाँ पे मिली थी। तो बस मार्जिन्स एंड ईपीएस ये हम लोग को नीचे देखने को मिलेगा एंड मैनेजमेंट ने भी वो चीज़ एक्सेप्ट की अपने कमेंट्री में, इसी के चलते स्टॉक में हम लोग को ज़्यादा प्रेशर देखने को मिला है। ये है एक्चुअल रीज़न। सो ऐसे ओरिजिनल चीज़ों को जानने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना एंड अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चाहो तो आप इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन मेंशन कर देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।